Hello guys, welcome to our channel Brailling. Our today's topic is Roman numbers. Roman number start करने से पहले हम थोड़ा सा इसका रिवीजन कर लेते हैं कि किस नंबर के लिए हम कौन सा अल्फ़ाबेट यूज़ करते हैं। रोमन नंबर्स वन के लिए हम यूज़ करते हैं आई, फाइव के लिए वी, टेन के लिए एक्स, फिफ्टी के लिए एल, हंड्रेड के लिए सी, फाइव हंड्रेड के लिए डी और थाउजेंड के लिए एम। ये अल्फ़ाबेट्स हम इन नंबर्स के लिए यूज़ करते हैं। आज हम सीखेंगे कि इन रोमन नंबर्स को हम braille में कैसे लिखेंगे और कैसे इनका यूज़ करेंगे। There are some rules which we have to follow when we writing these codes in Braille. Our first rule is use dot six once if there is only one capital alphabet. हमें डॉट सिक्स का यूज़ एक बार करना है जब हमारे पास एक सिंगल अल्फ़ाबेट हो। अगर हमें सपोज़ फाइव लिखना है तो हम डॉट सिक्स यूज़ करेंगे, देन वी लिखेंगे। तो इसका मतलब हो जाएगा कि हमने वी कैपिटल में लिखा है और कैपिटल में वी का मतलब हो गया आपका five. And second rule is use twice the dot six if there are more than one capital alphabet. अगर हमारे पास एक से ज़्यादा अल्फ़ाबेट्स लिखे हैं, जैसे हमने लिखा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी में हम दो एक्स का यूज़ करेंगे, एक्स एंड एक्स, तो इसके लिए हम दो बार डॉट सिक्स लिखेंगे। अगर हमें थर्टी लिखना है तो इसमें हमारे तीन एक्स हो गए, इसके लिए भी हम दो बार डॉट सिक्स का यूज़ करेंगे। इन शॉर्ट, हमारे को जब भी एक अल्फ़ाबेट लिखना है तो हमें एक बार डॉट सिक्स का यूज़ करना है। अगर हमारे पास एक से ज़्यादा अल्फ़ाबेट्स हैं तो हम दो बार डॉट सिक्स लिखेंगे स्टार्टिंग में, देन जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं उन्हें लिखेंगे। और बाकी एग्जाम्पल्स करते हैं जिससे कि हमारे ये कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाए। Here is our first example ten. तो टेन को हम रोमन में लिखते हैं एक्स। अब इसे braille में कैसे लिखेंगे? फर्स्ट वाले सेल में हम लिखेंगे डॉट सिक्स, देन सेकंड वाले सेल में हम लिखेंगे एक्स का dot, means one three four six. Second example, second example है हमारा फिफ्टीन, वन फाइव फिफ्टीन। अगर हमें रोमन में फिफ्टीन लिखना है तो हम एक्स और वी लिखते हैं। एक्स और वी हमारे दो अल्फ़ाबेट्स आ गए यहाँ पर, तो इसलिए हम यहाँ पर दो बार डॉट सिक्स का यूज़ करेंगे। फर्स्ट वाले सेल में डॉट सिक्स लिखना है, देन अगेन सेकंड वाले सेल में हमें डॉट सिक्स लिखना है। फिर थर्ड वाले सेल में हम एक्स का डॉट लिखेंगे और फोर्थ वाले सेल में वी का डॉट। तो इस टाइप से हम फिफ्टीन को braille में लिखेंगे रोमन नंबर्स में।
So our next example is six hundred and eighty five. तो इसको हम braille में कैसे लिखेंगे? डी डिनोट करता है हमारा 500 का, C is 100, L means 50 और एक्स मीन्स 10। तो 685 को हम लिखेंगे D C L triple X V. ये हमारा थोड़ा बड़ा और एक्सपेंडेड रोमन नंबर है। तो इसको हम braille में कैसे लिखेंगे? दो बार डॉट सिक्स यूज़ करेंगे, फर्स्ट वाले सेल में डॉट सिक्स, then second वाले सेल में डॉट सिक्स, फिर उसके बाद डी का डॉट, सी का डॉट, एल का डॉट, एक्स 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 का डॉट और वी का डॉट। तो इसे हम रोमन नंबर में इस टाइप से लिखेंगे। सिंपल आपको दो बार डॉट सिक्स यूज़ करना है, then उसके बाद जितने भी नंबर से हैं उन्हें braille में लिखना है as it is. Next example is 1911 means 1911 और रोमन नंबर्स में हम इसे लिखेंगे M C M X I. अगर हमें रोमन नंबर को braille में लिखना है तो इसके लिए सिंपल हम दो बार डॉट सिक्स का यूज़ करेंगे। फर्स्ट सेल में dot six, then second cell में डॉट सिक्स और उसके बाद एम का डॉट, then सी का डॉट, फिर एम का डॉट, then x का डॉट और फिर आई का डॉट। It's easy, इसमें कुछ डिफ़िकल्ट नहीं है। और नेक्स्ट एग्जांपल है हमारा 2019, 2019। इसको हम रोमन नंबर्स में लिखेंगे M M X I M. तो फर्स्ट सेल में हमें डॉट सिक्स पुट करना है, सेकेंड सेल में again we have to put dot six, फिर एम का डॉट लिखना है 134, फिर नेक्स्ट वापस से हमें एम का डॉट लिखना है 134, फिर एक्स का डॉट 1346, आई का डॉट 24, then again x का डॉट 1346। तो इस टाइप से हम रोमन नंबर्स को braille में डिनोट करेंगे। Now we have to do our next example, last but not least, so listen it carefully. तो ये एग्जाम्पल हमारा स्टार्ट हो रहा है करली ब्रैकेट से। Curly bracket open, 1 plus 2, then curly bracket close, फिर plus 3 is equal to 1 plus, then again curly bracket begin, 2 plus 3, curly bracket close. तो इसे अब हमें braille में लिखना है। तो अब हम करली ब्रैकेट ओपन का डॉट लिखेंगे 1 2 3 5 6, then I लिखना है, तो फिर हमने डॉट सिक्स पुट किया और फिर आई का डॉट लिखा 2 4। फिर हमें लिखना है प्लस, तो प्लस के लिए हमने 3 4 6 का डॉट यूज़ किया। Then हमें लिखना है 2, 2 मीन्स डबल आई, तो dot six dot six then I और फिर वापस से आई का डॉट। उसके बाद हमें करली ब्रैकेट क्लोज करना है, तो करली ब्रैकेट के क्लोज का जो डॉट है वो है आपका 2 3 4 5 6।
देन आपको प्लस का डॉट लिखना है, प्लस मीन्स थ्री फोर सिक्स। उसके बाद आपको थ्री लिखना है, थ्री मीन्स थ्री टाइम्स आई, तो दो बार आप डॉट सिक्स लिखेंगे और फिर थ्री टाइम्स आई का डॉट लिखेंगे। इसके बाद हमें लिखना है is equal to. Is equal to की एक कंडीशन होती है कि इज इक्वल टू से पहले और बाद में दोनों जगह हमें एक एक सेल लीव करना होता है। तो थ्री लिखने के बाद हमने एक सेल लीव किया, फिर अब हम लिखेंगे इज इक्वल टू का डॉट। इज इक्वल टू का dot means four six first cell में और सेकंड वाले सेल में आपको लिखना है वन थ्री। देन उसके बाद again you have to leave a cell, फिर आपको लिखना है आई प्लस, तो आपने एक सेल लीव किया, उसके बाद आपने लिखा डॉट सिक्स, देन आई का डॉट, उसके बाद हमने लिखा प्लस का डॉट थ्री फोर सिक्स, फिर अगेन आपका करली ब्रैकेट बिगिन हो रहा है, तो करली ब्रैकेट बिगिन का डॉट है आपका one two three five six. Then आपको लिखना है two, two means two times I, तो आपने दो बार डॉट सिक्स लिखा, देन दो बार आई का डॉट लिखा, फिर उसके बाद प्लस का डॉट लिखा थ्री फोर सिक्स, देन थ्री लिखना है आपको, तो थ्री लिखने के लिए आपको दो बार डॉट सिक्स का यूज़ करना है और थ्री टाइम्स आई लिखना है, और फिर वापस आपका करली ब्रैकेट क्लोज हो रहा है तो उसका डॉट आपने पुट कर देना है, मीन्स टू थ्री फोर फाइव सिक्स। तो जितना भी हमने आज की क्लास में किया है, होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा ये सारा कॉन्सेप्ट। इन केस कोई भी डाउट हो तो यू कैन आस्क मी। बाकी इजी कॉन्सेप्ट है, सिंगल अल्फ़ाबेट के लिए आपको एक बार डॉट सिक्स लिखना है और अगर एक से ज़्यादा अल्फ़ाबेट्स है तो आपको दो बार डॉट सिक्स लिखना है। और बाकी जो भी कंडीशंस, आई मीन जो भी क्वेश्चन है, प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, कोई भी क्वेश्चन है तो वो उसके अकॉर्डिंग आपको इसमें फिक्स कर देने हैं। Keep practicing and take care. बाकी कोई भी डाउट हो तो you can ask me on YT और Telegram. एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर एंड बाय।